रामगढ़ के किस राजा ने अपनी राजधानी बादम से हटाकर रामगढ़ में स्थापित की? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Brahmadev Narayan Singh, B Dalel Singh, C Tej Singh, D इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। दलेल सिंह ने बादम से हटाकर अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की? तो रामगढ़ में। ठीक है, और ये रामगढ़ पर कब से कब तक शासन किए दलेल सिंह? तो सोलह सौ सड़सठ से सत्रह सौ चौबीस तक, सोलह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ चौबीस तक रामगढ़ पर शासन किए। ठीक है, और इनके बाद रामगढ़ पर कौन शासन किया? तो विष्णु सिंह। कौन? विष्णु सिंह। इनके बाद विष्णु सिंह कब से कब तक शासन किए? तो सत्रह सौ चौबीस से सत्रह सौ तिरसठ तक। ठीक है, और रामगढ़ राज का स्थापना किसने किया था? तो बाघदेव सिंह। किसने? बाघदेव सिंह। कब? तो, तो तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में। कब? तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में बाघदेव सिंह ने रामगढ़ राज का स्थापना किया। किसका? रामगढ़ राज का। ठीक है, और रामगढ़ राज का प्रथम राजधानी कौन था? तो सिसिया। प्रथम राजधानी कौन था? सिसिया। प्रथम राजधानी कौन था? तो सिसिया। ठीक है, इसके संस्थापक कौन थे? तो बाघदेव सिंह। कौन? बाघदेव सिंह। प्रथम राजधानी कहाँ थी? सिसिया। उसके संस्थापक कौन थे? तो बाघदेव सिंह। ठीक है, और रामगढ़ राज्य का अंतिम राजधानी कहाँ था? तो पद्मा। कहाँ पे? अंतिम राजधानी कहाँ था? पद्मा। इसके संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्मदेव नारायण सिंह। इसके संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्मदेव नारायण सिंह। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जहांगीर के समय शंख नदी किसके लिए प्रसिद्ध था? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए हीरा, बी चांदी, सी तांबा, डी लोहा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। शंख नदी जो था हीरा के लिए प्रसिद्ध था। कब? तो जहांगीर के शासनकाल में। ठीक है, और शंख नदी पर कब्जा कौन किया था? तो इब्राहिम खां। कौन? इब्राहिम खां के द्वारा शंख नदी पर कब्जा कर लिया गया था। ठीक है, और इब्राहिम खां कौन था? तो बिहार का मुगल सूबेदार। क्या था? बिहार का मुगल सूबेदार था इब्राहिम खां। ठीक है, और इसकी नियुक्ति किसके द्वारा किया गया था? मुगल सूबेदार के पद पर इब्राहिम खां की नियुक्ति किसके द्वारा किया गया था? तो जहांगीर के द्वारा।
जहांगीर के द्वारा नियुक्ति किया गया था। ठीक है, और इब्राहिम खां को कौन सा उपाधि मिला था? तो फात जंग की उपाधि, फात जंग की उपाधि मिला था किसे? तो इब्राहिम खां को। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित महान कवि रविंद्रनाथ टैगोर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए, टैगोर का झारखंड क्षेत्र से गहरा संबंध था। बी, गीतांजलि के कुछ अध्यायों की रचना उन्होंने रांची में की थी। सी, टैगोर के पुस्तक गीतांजलि वीरभूम मानभूम तथा झारखंड की प्राकृतिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को चित्रित करती है। ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उत्तर से दक्षिण क्रम में झारखंड के जिलों का सही क्रम क्या है? आइए ऑप्शन देखेंगे। A Pakur Dumka Bokaro Sahibganj, B Sahibganj Dumka Bokaro Pakur, C Bokaro Sahibganj Pakur Dumka, D Sahibganj Pakur Dumka Bokaro. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। साहिबगंज, पाकुड़, दुमका और बोकारो, ये उत्तर से दक्षिण का सही क्रम है। ठीक है, और इसमें हम लोग देख लेते हैं बोकारो जिला का गठन कब हुआ है, तो 31 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे। कब? 31 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को बोकारो जिला का गठन हुआ है। ठीक है, और दुमका जिला का गठन कब हुआ है? तो 1855 में दुमका जिला का गठन हुआ है। ठीक है, और पाकुड़ जिला का गठन कब हुआ है? तो 28 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। कब? 28 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को पाकुड़ जिला का गठन हुआ है। ठीक है, और साहिबगंज जिला का गठन कब हुआ है? 17 मई उन्नीस सौ तिरासी। कब? 17 मई उन्नीस सौ तिरासी को साहिबगंज जिला का गठन हुआ है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा मशहूर क्रिकेट खिलाड़ी झारखंड का है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Saurabh Tiwari, B Ishank Jaggi, C Virat Singh, D उपर्युक्त सभी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो उपर्युक्त सभी। सौरभ तिवारी, ईशांक जग्गी और विराट सिंह जो है ये झारखंड से ही इनका संबंध है। ठीक है, और झारखंड के क्रिकेट प्लेयर कौन-कौन है? तो सन्नी गुप्ता, सन्नी गुप्ता, शहबाज नदीम, शहबाज नदीम, वरुण एरोन, मनीष वर्धन, अनवर मुस्तफ़ा और महेंद्र सिंह धोनी।
ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जयदीप सरकार झारखंड के किस खेल के प्रशिक्षक हैं? आइए ऑप्शन देखेंगे। A volleyball, B hockey, C तीरंदाजी, डी फुटबॉल। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। वॉलीबॉल के प्रशिक्षक है कौन? तो जयदीप सरकार। ठीक है, और वॉलीबॉल के एक और प्रशिक्षक है, उनका नाम क्या है? शेखर बॉस। उनका नाम क्या है? शेखर बॉस भी जो है वॉलीबॉल के प्रशिक्षक हैं। ठीक है, और फुटबॉल के प्रशिक्षक कौन है? तो सुशील वर्मा। कौन? सुशील वर्मा जो है फुटबॉल खेल के प्रशिक्षक हैं। ठीक है, और तीरंदाजी के प्रशिक्षक कौन है? तो पूर्णिमा महतो, पूर्णिमा महतो और जयदीप महतो और संजीव सिंह। एक और नाम है, उनका नाम क्या है? संजीव सिंह। ठीक है, और हॉकी के प्रशिक्षक कौन कौन है देख लेते हैं। तो नरेंद्र सिंह, नरेंद्र सिंह जो है हॉकी पर, हॉकी के प्रशिक्षक हैं। और एक और नाम है सिल्वानुस डुंगडुंग। कौन? सिल्वानुस डुंगडुंग भी जो है ये हॉकी के प्रशिक्षक हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड में शेख भिखारी स्टेडियम कहाँ स्थित है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Ranchi, B Dumka, C Dhanbad, D Jamshedpur. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। रांची में शेख भिखारी स्टेडियम स्थित है। ठीक है, और रांची में और कौन-कौन स्टेडियम स्थित है देख लेते हैं। तो jssc स्टेडियम यहीं पे है, जयपाल सिंह स्टेडियम रांची में है। कौन सा स्टेडियम? जयपाल सिंह स्टेडियम रांची में है। और बिरसा स्टेडियम भी रांची में है, बिरसा स्टेडियम। और शताब्दी स्टेडियम कौन सा? शताब्दी स्टेडियम भी रांची में है। ठीक है, और जमशेदपुर में कौन सा स्टेडियम है? तो कीनन स्टेडियम। कौन? कीनन स्टेडियम। ठीक है, और धनबाद में कौन सा स्टेडियम है? तो डिगवाडीह स्टेडियम। कौन? डिगवाडीह स्टेडियम धनबाद में है, डिगवाडीह स्टेडियम। और यहाँ पे गोल्फ मैदान भी कहाँ है? धनबाद में। गोल्फ मैदान कहाँ है? तो धनबाद जिला में। ठीक है, और दुमका में कौन सा है स्टेडियम है? तो इंडोर स्टेडियम। कौन सा? इंडोर स्टेडियम दुमका में है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस शहर को मोटरिस्ट पैराडाइज कहा जाता है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Hazaribagh, B Jamshedpur, C Ranchi, D Dhanbad. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। रांची को मोटरिस्ट पैराडाइज बोला जाता है। ठीक है, और धनबाद को क्या बोला जाता है? तो झारखंड की कोयला राजधानी। क्या बोला जाता है? झारखंड की कोयला राजधानी बोला जाता है।
किसको? तो धनबाद को। ठीक है, और जमशेदपुर को क्या बोला जाता है? तो इस्पात नगरी। क्या बोला जाता है? इस्पात नगरी जमशेदपुर को बोला जाता है। और जमशेदपुर को क्या बोला जाता है? तो कारखानों का शहर। क्या बोला जाता है? कारखानों का शहर जमशेदपुर को बोला जाता है। ठीक है, और हजारीबाग को क्या बोला जाता है? तो हजार बागों का शहर, हजार बागों का शहर। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री शहीद ग्राम विकास योजना के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए, इस योजना का प्रारंभ 18 दिसंबर 2015 को किया गया था। बी, इस योजना का उद्देश्य शहीदों के गांव का विकास करना है। सी, इस योजना की शुरुआत खूंटी जिले से बिरसा मुंडा के गांव उलीहातू में अमित शाह द्वारा किया गया। डी, उपर्युक्त सभी। इसका असत्य ऑप्शन कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए जो है असत्य है। इस योजना का प्रारंभ कब किया गया था? तो 18 दिसंबर 2017 को किया गया था। कब किया गया था? 18 दिसंबर 2017 को मुख्यमंत्री शहीद ग्राम विकास योजना का शुभारंभ किया गया था। कहाँ से किया गया था? तो खूंटी जिले से बिरसा मुंडा के गांव उलीहातू में। किसके द्वारा किया गया था? तो अमित शाह के द्वारा किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो शहीदों के गांव का विकास करना मुख्यमंत्री शहीद ग्राम विकास योजना का उद्देश्य है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड आंदोलन का बीजारोपण कहाँ किया गया? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Germany, B Dhaka, C Britain, D Orissa. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ढाका में झारखंड आंदोलन का बीजारोपण किया गया था। ठीक है, और झारखंड आंदोलन का जन्मदाता किसे बोला जाता है? तो जे बार्थोलमन को। किसको? जे बार्थोलमन को। जे बार्थोलमन को झारखंड आंदोलन का जन्मदाता बोला जाता है। ठीक है, और जे बार्थोलमैन जो है क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का गठन किए थे। किसका? Christian student organisation, student organisation का गठन किए थे। कौन? तो जे बार्थोलमन। ठीक है, और कब किए थे? तो 1912 में। क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का गठन जे बार्थोलमैन के द्वारा कब किया गया? तो 1912 में। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस जिले में कुंडा रियासत स्थित था? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Latehar, B Hazaribagh, C Palamu, D इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। हजारीबाग में कुंडा रियासत जो है स्थित था। ठीक है, और पलामू में कौन सा रियासत स्थित था? तो सोनपुर, सोनपुर रियासत जो था कहाँ पे स्थित था? तो पलामू में।
ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हिरनी जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए पूर्वी सिंहभूम, बी खूंटी, सी पश्चिमी सिंहभूम, डी लातेहार। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। पश्चिमी सिंहभूम जिले में हिरनी जलप्रपात स्थित है। ठीक है, कहाँ पे? तो गरहा नदी पर। कहाँ पे? गरहा नदी पर स्थित है। गरहा नदी में हिरनी जलप्रपात स्थित है। ठीक है, और लातेहार में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो बूढ़ा घाघ। बूढ़ा घाघ जलप्रपात कहाँ पे है? लातेहार जिला में। ठीक है, और खूंटी में कौन सा जलप्रपात है? तो पंचघाघ। कौन? पंचघाघ जलप्रपात जो है कहाँ पे है? खूंटी जिले में स्थित है। ठीक है, और पूर्वी सिंहभूम जिले में कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो धारागिरी जलप्रपात। कौन सा? धारागिरी जलप्रपात। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ताता पानी गर्म जलकुंड झारखंड के किस जिले में स्थित है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Latehar, B Dumka, C Dhanbad, D Hazaribagh. इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। लातेहार जिला में ताता पानी गर्म जलकुंड स्थित है। ठीक है, हजारीबाग में कौन सा गर्म जलकुंड स्थित है? तो सूर्यकुंड। कौन सा? सूर्यकुंड। सूर्यकुंड जो है हजारीबाग जिला में स्थित है। और टाइगर प्रपात यहीं पे स्थित है। टाइगर प्रपात गर्म जलकुंड कहाँ पे स्थित है? तो हजारीबाग जिला में। ठीक है, और धनबाद में कौन सा गर्म जलकुंड स्थित है? तो धनबाद में तेतुलिया। कौन सा? तेतुलिया गर्म जलकुंड कहाँ स्थित है? धनबाद जिला में। ठीक है, और दुमका में कौन सा गर्म जलकुंड स्थित है? तो तपात पानी। कौन? तपात पानी। और झरिया पानी, और झरिया पानी भी है दुमका में। और ततलोई, कौन सा? ततलोई। ततलोई गर्म जलकुंड जो है ये दुमका में है। तो दुमका में कौन कौन है? तपात पानी, झरिया पानी और ततलोई गर्म जलकुंड। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस नदी घाटी परियोजना में कुटकू बांध स्थित है? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए कोयल कारो परियोजना, बी मंडल डैम परियोजना, सी उत्तर कोयल परियोजना, डी इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। उत्तर कोयल परियोजना में कुटकू बांध स्थित है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मेघदूत रचना के रचनाकार कौन है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Srinivas Panuri, B Gajadhar Mahato, C Sukumar, D इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। श्रीनिवास पानूरी जो है मेघदूत के रचनाकार हैं। ठीक है, और गजाधर महतो किसके रचनाकार हैं? तो पुटुस फूल, पुटुस फूल, ये क्या है? कहानी संग्रह है। इसके रचनाकार कौन है? तो गजाधर महतो। ठीक है, और सुकुमार जो है किसके रचनाकार हैं? तो डाह। किसके? डाह नामक नाटक के रचनाकार हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 1940 के रामगढ़ अधिवेशन में ताना भगतों ने महात्मा गांधी को कितने रुपये उपहार स्वरूप प्रदान किए थे? आइए ऑप्शन देखते हैं। ए चौदह सौ, बी अठारह सौ, सी चार सौ, डी एक हज़ार। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, चार सौ रुपया उपहार स्वरूप भेंट किए थे। कौन? तो ताना भगत। किसको? तो महात्मा गांधी को। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड के किस शहर को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Giridih, B Jamshedpur, C Khunti, D Simdega. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, गिरिडीह जिला को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर नारी रत्न अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया 2021 में? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Priyanka Kumari, B Sheetal Chanda, C Meena Gupta, D Seema Paswan. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, सीमा पासवान को 2021 में नारी रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड राज्य में प्रस्तावित मॉडल स्कूल के शिक्षकों को किस संस्थान द्वारा ट्रेंड किया जाएगा? आइए ऑप्शन देखते हैं। A IIM Dhanbad, B IIT Kharagpur, C BIT Mesra, D Birsa कृषि विश्वविद्यालय। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो आईआईएम धनबाद के द्वारा मॉडल स्कूल के शिक्षकों को ट्रेंड किया जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? आइए ऑप्शन देखते हैं। A Rishikesh Patel, B Anandi Patel, C Bhupendra Patel, D Parshottam Solanki. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, भूपेंद्र पटेल वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, और ये गुजरात के अठारहवें सीएम हैं। अठारहवें सीएम कौन है? तो भूपेंद्र पटेल। ठीक है, और गुजरात के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? राज्यपाल गुजरात के कौन है? तो आचार्य देवव्रत। कौन? आचार्य देवव्रत। ठीक है, तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। जो भी इस चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जब भी आए आपको आसानी से और लगातार मिल सके। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।